नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अक्षय और स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल tech binders पे। तो आज मैं यहाँ पे कंपेयर करने वाला हूँ दो budget friendly TWS earphones का। ये है Nu Republic Flo TWS earphone और यहाँ पे है ptron का bassbuds urban TWS earphone. तो दोनों का प्राइस पॉइंट 1500 के अंदर है और कुछ यूनिक फीचर्स के साथ आते हैं जिसको हम कंपेयर करने वाले हैं इस वीडियो में और जानेंगे कौन सा है बेहतरीन tws earphone आपके लिए। तो बिना किसी देरी के साथ शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो ये वीडियो स्पॉन्सर नहीं है, ना कि ptron की तरफ से ना कि flo की तरफ से। मैंने इनको खुद ही परचेज़ किया है और मैं खुद ही इनका review कर रहा हूँ। तो जो भी वर्डिक्ट आएगा वो इंडिपेंडेंट होगा किसी भी कंपनी से और वो टोटली डिपेंड करेगा मेरे पर्सपेक्टिव्स पे। तो सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे डिज़ाइन की। दोनों tws earphone काफ़ी अच्छे दिख रहे हैं as of right now. ptron bassbuds और flo काफ़ी अच्छे दिखते हैं। यहाँ पे जो nu republic का जो flo है वो काफ़ी स्मॉल फॉर्म फैक्टर के साथ आता है। अगर मैं इनको साइड टू साइड यहाँ पे कंपेयर करता हूँ तो जिसका फॉर्म फैक्टर वो काफ़ी ज़्यादा स्मॉल यहाँ पे होने वाला है। जैसे कि आप देख सकते हैं साइड टू साइड ये थोड़ा सा टॉल है बट फिर भी ओवरऑल फॉर्म फैक्टर काफ़ी स्मॉल है। आसानी से ये आपके हाथ में ग्रैब हो जाएगा। बट राइट now ptron थोड़ा सा बल्कि यहाँ पे देखने को मिलता है। वेट ऑलमोस्ट सिमिलर दोनों का देखने को मिलेगा। ओके, जो मैकेनिज्म है वो काफ़ी अच्छा लगा मुझे यहाँ पे ptron का, क्योंकि ये ऐसे यहाँ से ओपन होते हैं और बूम आप tws earphones को रिमूव कर सकते हैं। nu republic में ट्रेडिशनली आप ओपन कर सकते हैं बॉक्स को और रिमूव कर सकते हैं अपने tws earphone को। जो यहाँ पे बैटरी इंडिकेटर है वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा nu republic में। साइमल्टेनियसली आपको ptron में भी यहाँ पे बैटरी इंडिकेटर देखने को मिलेगा, जैसे कि आप देख सकते हैं it shows the battery percentage, और इवन आपको यहाँ पे चार्जिंग इंडिकेटर देखने को मिलेगा। चार्जिंग की बात करें जो ptron है यहाँ पे आपको माइक्रो USB B cable देखने को मिलेगी, जबकि flo में आपको USB C type charging देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे आपको जो flo है उसमें आपको 300 mAh का चार्जिंग केस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे जो आपका ptron का चार्जिंग केस है वहाँ पे आपको 400 mAh का पावर बैंक देखने को मिलेगा। तो डेफिनेटली 100 mAh ज़्यादा है। फॉर्म फैक्टर से रिवील होता है कि इसमें थोड़ी सी ज़्यादा बैटरी होने वाली क्योंकि थोड़ा सा बड़ा फॉर्म फैक्टर है। यहाँ पे जो flo tws है यहाँ पे जो, जो इसका बैटरी कैपेसिटी वो मेंशन नहीं किया, बट I think यहाँ पे 40 से 50 mAh की बैटरी कैपेसिटी देखने को मिलेगी। ptron की बात करें तो यहाँ पे ऑलमोस्ट आपको 50 mAh की बैटरी कैपेसिटी देखने को मिलेगी। म्यूज़िक प्लेबैक की बात करें तो flo आपको देगा सिंगल चार्ज में 4 से 5 घंटे का म्यूज़िक प्लेबैक टाइम, जबकि ptron की बात करें तो वो भी ऑलमोस्ट 4 से 5 घंटे का म्यूज़िक प्लेबैक टाइम यहाँ पे देने वाला है। ओके, इसके अलावा चार्जिंग की बात करें तो ये काफ़ी आसानी से चार्ज हो जाएंगे और ऑलमोस्ट एक घंटे में कम्प्लीटली चार्ज होने वाले हैं यहाँ पे flo tws earphone. जबकि ptron की बात करें तो इनमें माइक्रो USB B है तो थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लेने वाला है और कैपेसिटी भी ज़्यादा बड़ी है, ऑलमोस्ट 100 mAh बड़ी है।
तो ये ऑलमोस्ट डेढ़ से दो घंटे के बीच में कम्प्लीटली चार्ज होने वाले हैं। ये जो आपके flo वाले tws earphone है ये ऑलमोस्ट तीन बार चार्ज कर सकते हैं आपके tws earphones को, जबकि यहाँ पे बात करते हैं तो ये ऑलमोस्ट चार बार चार्ज कर सकते हैं आपके tws earphones को। अब बात करते हैं यहाँ पे ईयरफोन्स की, तो दोनों ही एर्गोनॉमिकली डिज़ाइन किए गए हैं। दोनों में 45 डिग्री का टिल्ट आपको देखने को मिल जाएगा दोनों tws earphone में, और दोनों ही tws earphone यहाँ पे टच हैं, चाहे वो ptron हो या flo। लेकिन अगर आप ध्यान से देखेंगे जो टच सेंसर एरिया है वो दोनों में डिफरेंट है। तो जो nu republic में यहाँ पे आप देखेंगे जो पूरा पोर्शन है वो टच है, जबकि ptron में सिर्फ और सिर्फ ये वाला पोर्शन जो कि आपको देखने को मिलेगा, ये वाला पोर्शन टच है। तो ये खास डिफरेंस है यहाँ पे। तो डेफिनेटली यहाँ पे थोड़ा सा इशू होने वाला है जब भी आप ptron को यूज़ करेंगे, आप यहाँ पे प्लेस कर सकते हैं, अपनी फिंगर यहाँ पे प्लेस कर सकते हैं और वो टच रिस्पॉन्स नहीं करने वाला है। बट यहाँ पे जहाँ पे भी आप अपनी फिंगर को प्लेस करेंगे, क्योंकि ये होल बटन ही टच है, तो ये काफ़ी अच्छे से यहाँ पे रिस्पॉन्स करने वाली है। आ, दोनों ही tws earphone यहाँ पे प्लास्टिक से बने हुए हैं। I don't know exactly कि ABS है या फिर नहीं है, बट या definitely these are plastics. Form factor की बात करें तो जो हाइट है ऑलमोस्ट सिमिलर है दोनों में, लेकिन जो यहाँ पे आप nu republic देखेंगे वो बहुत ही छोटा, यानी कि almost half of the size है अगर आप कंपेयर करते हैं यहाँ पे ptron bassbuds से, और बड़ी आसानी से ये आपके हाथ के अंदर आने वाला है, जबकि आपको ptron है वो हाथ में नहीं आएगा, और डेफिनेटली फॉर्म फैक्टर भी थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा है। बट लाइट वेट की बात करें तो दोनों ही काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट हैं। ओके, स्पेक्स की बात करें तो दोनों में आपको ब्लूटूथ वर्जन 5.0 देखने को मिलेगा, और ड्राइवर साइज़ की बात करें तो यहाँ पे flo में आपको 10 mm के नियोडीमियम ड्राइवर्स देखने को मिलेंगे, जबकि ptron में सिर्फ और सिर्फ आपको 6 mm के ड्राइवर्स देखने को मिलेंगे, और वो भी मेंशन नहीं किया गया कि वो नियोडीमियम ड्राइवर्स हैं या फिर कोई नॉर्मल ड्राइवर्स हैं। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं यहाँ पे म्यूज़िक की, तो वाह, जो म्यूज़िक आउटपुट है वो काफ़ी अच्छा मुझे nu republic में देखने को मिला। जो फंक्शनलिटी वो बहुत ही बेहतरीन है, और डेफिनेटली अगर हम साउंड आउटपुट की बात करें तो जो ptron है वो मुझे इतना बेहतरीन देखने को नहीं मिला जितना कि मुझे यहाँ पे nu republic का आउटपुट देखने को मिला, क्योंकि इनका ड्राइवर साइज़ भी बड़े हैं और जो इनकी ऑडियो क्वालिटी वो काफ़ी क्रिस्प एंड क्लियर है। यहाँ पे ptron में आपको बेस इतना अच्छा देखने को नहीं मिलेगा, बेस मिसिंग है I think, और जो इनका हाइस है वो भी इतना बेहतरीन नहीं है। तो साउंड आउटपुट में डेफिनेटली यहाँ पे आपको nu republic के ये flo हैं वो बहुत ही बेहतरीन आपको साउंड आउटपुट देने वाले हैं, और इस प्राइस पॉइंट में I don't think कि आपको इनसे अच्छा साउंड आउटपुट किसी और tws earphone में देखने को मिलेगा। तो ये बहुत ही अच्छी बात है, अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं tws earphone सिर्फ और सिर्फ ऑडियो क्वालिटी के लिए, तो बिना किसी फर्दर ड्यू के आप परचेज़ कर सकते हैं इन flo tws earphone को, जिनकी ऑडियो क्वालिटी काफ़ी बेहतरीन होने वाली है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं यहाँ पे कॉल क्वालिटी की, तो दोनों में बेहतरीन कॉल क्वालिटी देखने को मिली। गेमिंग की बात करें या लेटेंसी की बात करें तो दोनों में सिमिलर लेटेंसी देखने को मिली, ऑलमोस्ट 500 से 550 मिली सेकेंड की लेटेंसी यहाँ पे दोनों ही tws earphones में देखने को मिली, तो उस केस में कोई भी विनर नहीं है। म्यूज़िक कंट्रोल की बात करें तो बहुत ही इंस्टेंटेनियस रिस्पॉन्स मुझे flo में देखने को मिला। ptron में भी इंस्टेंटेनियस है, बट वो थोड़ा सा लैग या डिले करता है अगर मैं साइड टू साइड कंपेयर करता हूँ flo के साथ। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं यहाँ पे कनेक्टिविटी की, तो दोनों में ऑलमोस्ट 10 से 12 मीटर की कनेक्टिविटी देखने को मिलेगी आउटडोर्स में, और इंडोर्स में भी आपको कोई भी इशू नहीं होगा अगर आप एक कमरे से दूसरे कमरे में जाते हैं। IPX rating की बात करें तो दोनों में कोई भी IPX water resistant rating देखने को नहीं मिलेगी, और इस प्राइस पॉइंट में डेफिनेटली आप IPX rating मिलने भी नहीं वाली है। बट फिर भी आप दोनों को ही यूज़ कर सकते हैं, आप जिम में यूज़ कर सकते हैं, जॉगिंग में यूज़ कर सकते हैं, बट ध्यान रखिएगा कि आप स्वेट कम करते हो और एक बार स्वेट करने के बाद आप इनको क्लीन करके चार्जिंग बॉक्स में चार्ज कीजिएगा, तभी ये सर्वाइव करने वाले हैं, वरना ये डैमेज हो सकते हैं। और दोनों यहाँ पे एक साल वारंटी के साथ आते हैं। यहाँ पे एक्स्ट्रा बेस या बेस बूस्ट की फंक्शनलिटी आपको इस nu republic flo TWS में देखने को मिलेगी, जो कि मिसिंग है ptron में, और उनकी ऑडियो क्वालिटी इतनी भी अच्छी नहीं है। इसके अलावा अगर आप मैन्युफैक्चरिंग की बात करते हैं तो जैसे कि आप देख सकते हैं, चाहे वो flo हो या फिर वो आपका ptron, दोनों की मैन्युफैक्चरिंग है वो चाइना की है। बट जो ptron है वो चाइनीज़ कंपनी है, बट ये जो आपका nu republic flo है वो इंडियन कंपनी है। तो यहाँ पे जिनका ऑफिस इंडिया में है, जबकि यहाँ पे ऑफिस इनका चाइना में है और ये चाइनीज़ कंपनी है, तो definitely I cannot comment on that कि आपको कौन सा परचेस करना चाहिए, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग एटलीस्ट दोनों की चाइना में हुई, बट यहाँ पे इसकी जो ब्रांडिंग है, रीसेलिंग है या फिर डिज़ाइन है वो एटलीस्ट इंडिया में डिज़ाइन किया गया, बट यहाँ पे इंडिया का कुछ भी नहीं है, ऑल ऑल is Chinese. इसके अलावा at the end of the video अगर आते हैं, फिटिंग काफ़ी अच्छा दोनों को लगा मुझे देखने में, कोई भी इशू नहीं हुआ। लेकिन यहाँ पे nu republic की जो flo है वो मुझे थोड़े से बेहतरीन लगे इन टर्म्स ऑफ फिटिंग और चार्जिंग के लिए, कि यहाँ पे आपको रिमेंबर नहीं करना पड़ेगा अगर आप कैजुअल म्यूज़िक लिसनर हैं कि लेफ्ट कौन सा है राइट कौन सा है, आप दोनों को इंटरचेंज कर सकते हैं, बट वो पॉसिबल नहीं है क्योंकि यहाँ पे लेफ्ट और राइट दोनों का डिफाइंड है, तो आप लेफ्ट और राइट में यहाँ पे प्लेस नहीं कर सकते हैं। हालांकि ये जो ptron के tws earphone है थोड़े से लाइट वेट है, थोड़े से ज़्यादा कंफर्टेबल लगते हैं क्योंकि ये थोड़े से ज़्यादा एर्गोनॉमिकली डिज़ाइन किए गए हैं, तो ये यहाँ पे आपके कान में काफ़ी अच्छे तरीके से आसानी से फिट होने वाले हैं। तो दोनों की बेस्ट बाय लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएंगे, आप वहाँ से इन दोनों को ही परचेज़ कर सकते हैं। बट अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं हाईली रिकमेंड करूँगा flo tws, क्योंकि इस प्राइस पॉइंट में I don't think कि इससे अच्छा tws earphone मिलने वाला है, चाहे वो ptron हो या कोई और भी कंपनी हो, यहाँ पे नहीं मिलेगा, क्योंकि इसमें USB-C charging है, आपका टच सेंसर काफ़ी अच्छा है, काफ़ी रिस्पॉन्सिव है, इंस्टेंटेनियस है, और म्यूज़िक क्वालिटी जो कि सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है किसी भी ईयरफोन में, वो बहुत ही बेहतरीन। और डेफिनेटली अगर ये इवन ढाई हज़ार भी प्राइस्ड होते तो भी ये बहुत ही बेहतरीन होने वाले थे। और यहाँ पे ptron में हालांकि टच है, थोड़ी सी बड़ी बैटरी है, बट फिर भी जो म्यूज़िक क्वालिटी है वो अच्छी नहीं लगी। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक बटन को दबाना ना भूलिएगा, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया तो देर किस बात की, अभी subscribe करिए और बेल आइकन को जरूर दबाएगा ताकि जब भी मैं ऐसी नई वीडियोस अपलोड करूं आप तक नोटिफिकेशंस पहुंचती रहे। और रिसेंटली मैंने अनाउंस किया है ptron R1 का विनर, तो डेफिनेटली आप कमेंट सेक्शन बॉक्स में जाके चेक कर सकते हो। और इंस्टाग्राम में हमें जरूर फॉलो कीजिएगा क्योंकि जितने भी रिजल्ट्स हैं वो मैं अनाउंस करूंगा इंस्टाग्राम पे और उनका फॉलो अप आपको यूट्यूब पे देखने को मिलेगा। देखने के लिए धन्यवाद, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।